नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर हमारे चैनल में। दोस्तों, अगर आप लाइफ में कुछ नया सीखना चाहते हैं और जीवन में कुछ हासिल करना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। दोस्तों, कौवे का एक पंख आपको बना सकता है करोड़पति। जी हाँ दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको वास्तुशास्त्र और ज्योतिष शास्त्र के बहुत ही अनोखे और अद्भुत ज्ञान के बारे में बताने वाले हैं। साथ ही दोस्तों, आपको ये भी बताएँगे कि वे कौन से संकेत हैं जो कौवा अगर हमें देता है तो यकीनन हमें अमीर बनने से कोई नहीं रोक सकता है। और दोस्तों, माता लक्ष्मी की हम पर कृपा सदैव बनी रहेगी। आज के वीडियो में हम आपको विस्तार से बताने वाले हैं। तो दोस्तों, बने रहिए वीडियो के अंत तक। जानकारी पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करें। दोस्तों, आज के समय में हर व्यक्ति बहुत सारा धन कमाना चाहता है और अमीर बनना चाहता है। दोस्तों, अपने सपनों को पूरा करना है और ये सब जल्दी से जल्दी हर व्यक्ति करना चाहता है ताकि वो अपनी इच्छाओं को पूरा कर सके, अपने परिवार का ख्याल रख सके, हर सुख सुविधा का आनंद ले सके जो वो चाहता है। मगर दोस्तों, ये सब इतनी जल्दी कैसे करें? आज के समय में कम समय में बहुत सारा पैसा कमाना बहुत मुश्किल है। दोस्तों, ऐसा तो तभी संभव है जब कोई चमत्कार हो जाए और आपके पास पैसा किसी न किसी रूप में चलकर आए। क्या ये ऐसा संभव है? दोस्तों, कुछ लोगों की किस्मत इतनी शानदार होती है कि वो जिस काम को भी करते हैं उसमें सफलता हासिल कर लेते हैं। मात्र थोड़ी सी मेहनत से ही कुछ लोगों की किस्मत ऐसी चमक जाती है कि आप समझ नहीं सकते। वहीं दोस्तों, कुछ लोगों की किस्मत इतनी खराब होती है कि वो दिन रात मेहनत करते हैं, फिर भी उनको सफलता नहीं मिलती है। यही तो दोस्तों फर्क है अच्छे समय और बुरे समय का। इसलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको कुछ ऐसे ही उपाय और संकेतों के बारे में बताने वाले हैं जिसको करने से आपके घर में धन की वर्षा हो सकती है। तो आइए दोस्तों, वीडियो में बिना देरी किए हुए जानते हैं कौवे से जुड़े कुछ शुभ और अशुभ संकेतों के बारे में विस्तार से। दोस्तों, शास्त्रों के अनुसार अगर किसी लड़की के सिर के ऊपर से कौवा उड़ता हुआ निकल जाए तो इसे बहुत ही अच्छा संकेत माना जाता है। शास्त्रों के अनुसार ऐसा माना जाता है कि उस कन्या की जल्द ही शादी होने वाली होती है।
वहीं दोस्तों, अगर कौवा किसी विवाहित महिला पर बीट कर दे तो इसे सूनी गोद भरने का संकेत माना जाता है। कहते हैं इससे कौवा आपको नन्हे मेहमान के आने का संकेत देता है। खास तौर पर यह पुत्र पैदा होने की ओर इशारा करता है। दोस्तों, यदि कोई व्यक्ति नौकरी की तलाश में घर से बाहर निकले और रास्ते में उसे किसी गंदगी वाले स्थान पर कौवा बैठा दिख जाए तो इसे भी शुभ माना गया है। ये देखने में भले ही खराब लगे, मगर ये एक अच्छा साइन माना जाता है। दोस्तों, यदि शनिवार की सुबह मकान के ऊपर कौवा काव काव बोलता हुआ दिखाई दे तो इसे भी अच्छा संकेत माना जाता है। मान्यता है कि ऐसा होने से घर में खुशियाँ आती हैं और ये घर में मेहमान आने का भी संकेत होता है। हालाँकि दोस्तों, एकदम काले कौवे का ऐसा करना खराब होता है। यदि किसी के घर में शादी समारोह या कोई शुभ कार्य चल रहा है और इस बीच वहाँ रखी मिठाइयों में से एक टुकड़ा कौवा लेकर अचानक उड़ जाए तो इसे भी अच्छा माना जाता है। कहते हैं दोस्तों, इससे विवाह कार्यक्रम बिना किसी विघ्न के संपन्न होता है और घर में तरक्की होती है। दोस्तों, यदि किसी व्यक्ति को स्वप्न में कौवा मिठाई खाता हुआ दिखाई दे तो समझना चाहिए कि आपको अचानक धन लाभ हो सकता है। ऐसे इशारे मिलने पर व्यक्ति को पैतृक संपत्ति मिलने की संभावना बढ़ जाती है। दोस्तों, अगर कौवा आपके लिए दिए गए अनाज को खाता है तो इसे शुभ संकेत माना जाता है। कहते हैं इससे आपके घर में मां अन्नपूर्ण और देवी लक्ष्मी का वास होगा और इससे कभी भी धन धान्य की कमी नहीं होगी। वहीं दोस्तों, अगर कुछ कौवे घर की दीवार अथवा मुंडेर पर बैठकर आपस में लड़ रहे हों तो इसे अशुभ संकेत समझा जाता है। इसका मतलब है कि घर में तनाव की स्थिति उत्पन्न हो सकती है और इससे परिवार में कलेश हो सकता है। वहीं दोस्तों, अगर किसी के घर की छत पर मरा हुआ कौवा मिले तो समझना चाहिए कि वहाँ रहने वालों का बुरा वक्त आ गया है। मित्रों, इससे उनके काम बिगड़ेंगे, साथ ही दूसरों से विवाद भी हो सकता है। और दोस्तों, यदि खाना खाते समय अचानक कौवा झपट्टा मारकर उसे छीन ले जाए तो इसे बहुत अशुभ माना जाता है। कहते हैं दोस्तों, ऐसा होने से व्यक्ति के शत्रुओं की संख्या में बढ़ोतरी होती है और उन्हें अपने दुश्मनों से हार का सामना करना पड़ सकता है। आइए दोस्तों, वीडियो में जानते हैं कि कौवे का पंख आपको कैसे बना सकता है करोड़पति। आइए जानते हैं।
दोस्तों, वास्तुशास्त्र के अनुसार कबूतर और कौवे के पंख को बहुत ही शुभ माना गया है। अगर आप चाहते हैं कि आपके घर में खुशहाली आए, सुख शांति का वास हो और आपके घर में धन का आगमन हो, तो आपको एक छोटा सा उपाय करना होगा। दोस्तों, इस उपाय को करने के बाद आप अपने घर में बदलाव खुद महसूस करेंगे। क्या उपाय है, आइए जानते हैं। दोस्तों, वास्तुशास्त्र के अनुसार कबूतर और कौवे के पंख को लेकर किसी सफेद कपड़े में लपेटकर लाल धागे से उसे बांध लें। दोस्तों, ध्यान रहे कि कपड़ा कोरा होना चाहिए। उस कपड़े को पहले कभी भी उपयोग में ना लिया गया हो। दोस्तों, पंखों को बांधने के बाद उसको अपनी तिजोरी यानी जहां पर आप पैसे रखते हैं उस जगह पर रख दें। मित्रों, अगर आप इस टोटके को करते हैं तो माँ लक्ष्मी आपसे बहुत प्रसन्न होती है और माता लक्ष्मी की कृपा दृष्टि आप पर बनी रहेगी और आपकी सारी इच्छाएं बहुत ही जल्द पूरी होने लगेंगी। यानी दोस्तों, आपको करोड़पति बनने में देर नहीं लगेगी और आपका सारा घर धन से भर जाएगा। तो दोस्तों, आप लोग भी इस उपाय को जरूर करें और इसका लाभ उठाएं। आज के वीडियो में बस इतना ही। मैं मिलता हूं अगले वीडियो में किसी और नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए good bye. Thanks for watching my video.